Hello everyone, welcome to our channel The Top Everything दोस्तो इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं इंडियन टीवी एक्ट्रेस दिपिका कक्कर के बारे में दिपिका कक्कर को तो आप सब जानते ही होंगे तो इस वीडियो में इनकी लाइवी स्टाइल एज, एजुकीशन, करियर, बायोग्राफी, नेटवर्थ, कार कलेक्शन और फैमिली के बारे में बताने वाले हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखना अगर आप दिपिका कक्कर के फैन हैं तो इस वीडियो कर देए लाइक दिपिका का रियल नेम दिपिका कक्कर है, निकनेम दीपू, दीपी है अधर नेम इनका है फैजा, प्रोफेशन से एक एक्ट्रेस है दिपिका कक्कर का जनम 6 अगस्त 1986 को पूने महरस्टरा में हुआ और 2020 के हिसाब से 34 साल की है दिपिका ने अपनी ग्रिजुईशन करी है युनिवर्सिटी ओफ मुंबई से अब बात करते हैं दिपिका कक्कर के करियर के बारे में दिपिका ने अपने करियर की शुरुआत मुंबई में एर होस्टेज से की और इन्होंने जेट एरवेज में एर होस्टेज के तौर पर 3 साल तक काम किया और फिर इन्होंने ये जॉब छोड़ दी और अपना कदम इंटरेंडमेंट इंडेस्ट्री की और बढ़ाया और फिर इन्होंने 2010 में टीवी डेबउक किया इमेजन टीवी के सीरियल नीर भरे तेरे नैना देवी से जिसमें दिपिका ने लक्षमी का किरदान निभाया और फिर 2011 में दीपिका ने काम किया सीरियल अगले जनम मोही बिटिया ही कीजियो में दोस्तों मैं आपको बता दू दिपिका ने इसी साल यानि 2011 में ही कलेश टीवी के फेमस सीरियल ससुराल सिमरका में काम किया जिसमें इन्होंने लीड रोल के तौर पर सिमरका किता निभाया और ये सीरियल 2011 से लेकर 2017 तक चला यानि पूरे 7 साल ये सीरियल चला और इसके बाद दिपिका ने 2015 में पार्टिसपेट लेया जलक दिखला जै एट में और फिर 2017 में दिपिका ने अपने हस्बेंड शोइब इबराहिम के साथ पार्टिसपेट लेया नच बली एट में और इसके बाद दोस्तो दिपिका ने पार्टेसिपीट लैबिक बॉस सीजन 12 में और काफी अच्छा खेल के दिपिका इस शो की विनर बनी और इसके बाद 2019 में दिपिका ने काम किया सीरियल कहा हम कहा तुम में जिसमें दिपिका ने सुनाक सी रस्तोगी का किरदार निभाया और मैं आपको बता दू दिपिका ने सीरियल के अलावा फिल्म में भी काम किया है जी हाँ दोस्तो दिपिका ने 2018 में डेब्यू किया फिल्म पल्टन से दोस्तो आप हमें कमेंट करके जरूर बताना दिपिका ककर आपको कैसी लगती है चले मिलवाती हैं आपको दिपिका ककर की फैमिली से तो जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं यह है दिपिका ककर के फादर और दिपिका की मदर का नाम है रेनू ककर और दोस्तों जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं यह है दिपिका की सेस्टर बात करें दिपिका की हस्बेंट के बारे में तो मैं आपको बता दू दिपिका ने दो शादी कर रखी है इन्होंने पहली शादी की थी रॉनक सेमसिन से 2008 में और इन दोनों का 2015 में डिवॉस हो गया और फिर इसके बाद दिपिका ने शादी की 2018 में शोयब इबराहिम से बात करें दिपिका के हाउस के बारे में तो दोस्तो मैं आपको बता दू दिपिका ककर मुंबई महरेष्टरा में रहती हैं जैसे कि आप इन पिक्चरों में देख सकते हैं और यह अपने हस्बेंट शोयब इबराहिम के साथ रहती हैं बात करें इनके Cars Collection के बारे में तो दोस्तों मैं आपको बता दू दिपिका के पास BMW GT की कार है जैसे कि आप देख सकते हैं अब बात करते हैं इनकी Sally के बारे में तो ये Sally लेती हैं पर एपिसोड करने के लिए दोस्तों एक लाख रुपे और इसके अलावा दिपिका इंस्टाग्राम से ब्रांड प्रमोट करके भी अन करती हैं बात करें इनके Net Worth के बारे में तो मैं आपको बता दो दोस्तों इनका Net Worth है 22 कडो रुपे तो ये थी दिपिका ककड की लाईवी स्टाइल वीडियो अगर आप दिपिका ककड के फैन हैं तो इस वीडियो करदे लाइक अगर आप हमारी चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्र करके बेल आइकन भी प्रेस कर लें और हमें कमेंट करके ज़रूर वताएं नेक्स वीडियो कि सेलेबिटी के बारे में चाहते हैं